Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपको ब्लाउज़ की एक ltkan बनाना बताएंगे। सिंपल, बिल्कुल सिंपल, इजी और सुंदर लगेगी, kpde से बनाना बताएंगे। तो फ्रेंड्स, दो दिन से मैं बहुत बिजी थी, वीडियो नहीं डालन पाई, तो आज चलिए ये वीडियो डालती हूँ एक। तो देखिए, ये मैंने एक डोरी बना रखी है और ये दो टुकड़े लिए हैं मैंने। ये टुकड़े हैं, मैं आपको नाप के बताती हूँ कितने हैं। ये तीन बाई तीन के टुकड़े लिए हैं मैंने दो, और ये एक टुकड़ा मैंने इनके बराबर अस्तर का लिया है। अब इनको देखो कैसे रखेंगे, दोनों देखो, दोनों सीधा तरफ मिलाते हुए रख देंगे और इनके ऊपर हम अस्तर रख देंगे। इसमें हम कोई रुई वगैरह नहीं डालेंगे, कुछ नहीं डालेंगे, इसको बिल्कुल सिंपल रखेंगे। अस्तर तो मैंने इसलिए लगाया है, थोड़ी मोटी हो जाएगी और ये पतला कपड़ा है जॉर्जेट का, तो थोड़ी ठीक ठाक लगेगी इसलिए। बाकी हम ऐसे इस, इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। ऐसे इस पे हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, तीनों तरफ सिलाई लगा के, और जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर लेंगे। अब इसको सीधा कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको अच्छे से हम कैंची की मदद से ये कोने हैं इनको निकाल लेंगे। ध्यान रखें कांची को ज़्यादा ज़बरदस्ती ना करें, कभी कांची कपड़े से बाहर ना निकल आए तो दिक्कत हो जाएगी। धीरे धीरे आराम से आहिस्ता आहिस्ता इसको हम कोने को निकाल लेंगे। कुछ रह गया तो इसको ऐसे नाखूनों से पकड़ के निकाल लेंगे। और अब इसको हम सील देंगे इधर से भी, जहाँ से हमें खुला छोड़ा था। इसको देखो ऐसे अंदर करेंगे, ऐसे अंदर पकड़ के इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे ऐसे। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। ये देखिए, ये बॉक्स सा बन गया। इसको अच्छे से फिनिशिंग के साथ फोल्ड करेंगे अंदर और इस पे हम सिलाई लगा देंगे। इसमें कोई जल्दबाजी नहीं है, इसको अच्छे से करना फिनिशिंग से ऐसे।
ऐसे हम इस पर कैंची की मदद से इसमें फिनिशिंग लाते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। अब इस पर हम इसकी जो ये किनारियाँ हैं चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। ये कोने जो नहीं निकल रहे इनको अच्छे से हम निकाल लेंगे। ये देखिए, क्योंकि ये जो कपड़ा है इसमें बनारसी काम है, तो आपको पता है जरी का होता है बनारसी काम, तो उसमें थोड़ा सा वे जो ये इसके कोने हैं वहाँ पर आ गए वो बनारसी फूल, तो वे निकलने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। देखो मैं सुई से हल्के से हल्के हाथ से सुई की मदद से बाहर निकालूंगी इसको। ये देखिए, इसकी सिलाई कंप्लीट कर देंगे चारों तरफ। ये पैटर्न बनके हमारा रेडी हो गया। अब हम एक कपड़ा और लेंगे। ये देखिए, एक टुकड़ा और ले लेंगे और उसको हम अलग से पैटर्न बनाएंगे उसका। ये देखिए फ्रेंड्स, ये चार बाई चार का टुकड़ा है, वो तीन बाई तीन का टुकड़ा था। इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे सिलाई लगा देंगे। मैं फ्रेंड्स ध्यान नहीं रखती, मेरा धागा ज़रूर निकलता है। ये देखिए, मैंने सिलाई लगा ली है और अब जो ये एक्स्ट्रा साइड में कपड़ा है इसको कट कर दूंगी और इसको सीधा पलट लेंगे, ऐसे पलट लेंगे इसको। और इसको भी हम कैंची की मदद से बाहर निकालेंगे धीरे धीरे, ज़्यादा नहीं, आराम से हमें धीरे धीरे निकालना है। ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे तो कांची निकल आएगी कपड़े से। और देखो इसको ऐसे cutting करेंगे गोलाई की सेफ देते हुए, गोलाई की सेफ देते हुए इसको ऐसे cutting करके ये कुछ ऐसा पैटर्न बन जाएगा। ये देखिए, ये यहाँ पर ज्वाइंट होगा। तो फ्रेंड्स अब लेंगे हम मोती, कुछ मोती ले लेंगे। हमारे पास वाइट कलर के मोती रखे हैं तो मैं वो मोती पोऊंगी इसमें। ऐसे देखिए, एक सुई पे हम गांठ लगाते हुए और ऐसे इसमें से निकालेंगे। देखो मेरे मोती भी खिंड गए और ये मोती ले लेंगे। ये देखिए, इसमें आपकी मर्ज़ी है, आप दो, तीन, चार, पाँच कितने भी मोती पो सकते हो। मैं इसमें पाँच मोती पोऊँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैं मोती और लेके आई हूँ, मेरे मोती बिखर गए थे। ये मैंने इसमें पांच मोती पो दिए और अब मैं इसको दूसरे वाले पैटर्न को लूँगी और इसमें से ऐसे धागा पिरोऊँगी सुई। ये देखिए, और अब देखिए क्या करना है, इसको वापस लेके आऊँगी, इन्हीं मोतियों में से सुई को वापस ले आऊँगी। ये देखिए, वापस ऐसे सुई को निकाल लूँगी। ये देखिए, अब इसमें ये ज्वाइंट हो गया। ये देखिए, और इसको ऐसे kpde में से लेके इस पे एक छोटी सी गांठ लगा दूंगी। और फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी सुंदर बनके ये हमारी ltkan तैयार होगी। बहुत सुंदर लगेगी ये और बिल्कुल सिंपल है, आसान भी है, हर कोई बहन बना लेगी। जिसको सिलाई बहुत कम आती है वो भी इस ltkan को बना के तैयार कर लेगी। और इसीलिए इसमें मैंने फाइबर वगैरह नहीं दी इसमें, क्योंकि ये सिंपल ही ठीक है। इस पर प्रेस कर लेंगे तो इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। अब इसको हम ये डोरी है इस पे लगा देंगे, इस पे हम सिलाई से अटैच कर देंगे इस पे। ये देखिए, इस पे हम पक्का कर देंगे दो तीन बार सिलाई लगाते हुए, ताकि ये हमारा टूटे नहीं। और ये देखिए बन के पैटर्न तैयार हो गया। ये ltkan है हमारी। ये देखिए कितनी सुंदर और कितनी सिंपल और कितनी आसान है फ्रेंड्स। कमेंट में ज़रूर बताना और vidiyo पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। अगली vidiyo में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you for watching.